Hello traders, welcome back to the Roy Rox Traders. तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं और आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने के लिए मिलेगा। और ट्रेडर्स, आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका भी परफॉर्मेंस जानेंगे तो वीडियो पे आप पूरा बने रहें। और अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किए हैं तो वहाँ पे भी ज्वाइन कर जाए। आपको वहाँ पे निफ्टी बैंक निफ्टी का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिलता है और आपको वहाँ पे लाइव मार्केट अपडेट भी देखने के लिए मिलता है और आपको वहाँ पे लाइव चार्ट अपडेट करते हैं, स्विंग का और इंट्राडे का दोनों अपडेट करते हैं। तो आप अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो आप अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। और आपको यहाँ पे स्कैनर आ रहा होगा तो सिंपली से आपको उसको स्कैन करना और आप टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो सकते हैं। गूगल स्कैन करना है तो आप अभी जाके ज्वाइन कर सकते हैं। तो और ट्रेडर्स बात करेंगे आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा, तो आज आपको यहाँ पे बताएंगे आज जो भी स्टॉक दिए थे उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो आज का हमारा फर्स्ट स्टॉक था यूपीएल की तरफ से, जो कि यह स्टार्टिंग में गैप ओपनिंग देखने को मिला, फिर ये रेजिस्टेंस के पास जाके यहाँ से रिवर्स किया तो यहाँ ब्रेकआउट किया और एक अच्छा खासा मोमेंटम दिया, जो कि आपको 569 के पास ये हाई लगाते हुए देखने के लिए मिला, जो कि हमारा सारा टारगेट अचीव हुआ और ये अच्छा खासा प्रॉफिट देके गया। आज अगर आप ट्रेड किए होंगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किए होंगे, अगर आप प्रॉफिट बुक किए होंगे तो नीचे कॉमेंट करके बता सकते हैं। तो आज का ट्रेडर्स हमारा सेकेंड स्टॉक था हिंडाल्को की तरफ से, ये भी गैप ओपनिंग हुआ, रेजिस्टेंस के नीचे गया, फिर ये लेवल से रिवर्स किया और यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक ने काफी अच्छा खासा हाई लगाया 716 के पास, जो कि हमारा दोनों टारगेट बहुत आसानी के से अचीव हो गया और ये आपको आज आपको ढाई परसेंट का रिटर्न देके गया है। अगर आप इसमें प्रॉफिट किए होंगे तो नीचे कमेंट करके आप जरूर बताएं इसमें जो है आपका ट्रेड कैसा रहा। तो आज का ट्रेडर्स हमारा थर्ड स्टॉक था पावर ग्रिड की तरफ से, इसमें भी ब्रेकआउट देखने को मिला और स्टॉक ने लगभग हाई बनाया था लगभग ये 320 से ऊपर, जो कि हमारा फर्स्ट टारगेट इसमें अचीव किया। इसमें भी आप प्रॉफिट बुक किए होंगे तो नीचे कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि इसमें एसएल हिट नहीं देखने को मिला। तो आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक किए होंगे या कॉस्ट टू कॉस्ट निकल जो भी हुआ होगा आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। तो आज का ट्रेडर्स हमारा लास्ट इंटरडे स्टॉक था कॉन्करर की तरफ से, जो कि आपको एट फोर्टी, 840 से ऊपर आपको बाइंग के लिए दिए थे, जो कि ये स्टॉक में यहाँ से कंसोलिडेशन करने के बाद यहाँ से ब्रेकआउट किया, देख सकते हैं अच्छा मोमेंटम के बाद, और ये स्टॉक आपको ढाई से तीन परसेंट का रिटर्न दे गया, जो कि ये स्टॉक हमारा जैकपॉट भी साबित हुआ। अगर आप इसमें ट्रेड लिए होंगे तो काफी अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किए होंगे। अगर आप प्रॉफिट बुक किए होंगे तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। और ट्रेडर्स, अगर आप लोग को हमारा एनालिसिस पसंद आता है तो आप लोग हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा ले और ये वीडियो को भी लाइक कर दे और अपने फ्रेंड के पास वीडियो को जरूर शेयर करें।
तो ट्रेडर्स अब हम बात करेंगे कल के लिए कुछ बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक जिस पे आप कल इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स हमारा फर्स्ट इंट्राडे स्टॉक हो जाएगा सन टीवी नेटवर्क की तरफ से। आप यहाँ पे देख सकते हैं यह स्टॉक को पहले हम प्रीवियस में जो कि चैनल पैटर्न में यहाँ पे ट्रेड करते हुए नजर आया था, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं चैनल पैटर्न में इसमें काफी लंबे टाइम से ये चैनल पैटर्न में ट्रेड किया, यहाँ से ब्रेकआउट किया और अभी आप देख सकते हैं ऊपर एक रजिस्टेंस पे ये फेस कर रहा है, जो कि ये रजिस्टेंस को रिटेस्ट कर चुका है। तो अगर ट्रेडर्स चांस है कल यहाँ से रजिस्टेंस के ऊपर ये ब्रेकआउट करके सन टीवी अगर ऊपर जाता है तब आप एंट्री बना सकते हैं, जिसमें हमारा एंट्री पोजीशन होगा 770 से ऊपर। फर्स्ट टारगेट आपको 772 का रखना है, सेकंड टारगेट 774 का रखना है और इसमें स्टॉप लॉस 768 का रखना है। अगर सन टीवी कल के सेशन में ब्रेकआउट करके निकलेगा तब आप यहाँ पे बाइंग के लिए जा सकते हैं। तो कल के लिए हमारा फर्स्ट स्टॉक होगा, तो कल आप इसे जरूर ट्रैक करें। और ट्रेडर्स ये रेजिस्टेंस के पास आपको कोई सा एक बेरिश कैंडल देखने के लिए मिला और जैसे उसका लो ब्रेक करे तो आप शॉर्ट सेल पोजीशन बना सकते हैं ये टारगेट के लिए, जो कि सेवन थर्टी वन टू के आसपास ये हमारा टारगेट हो जाएगा। तो कल के लिए हमारा फर्स्ट स्टॉक होगा। तो बात करते हैं हमारा कल के लिए सेकंड स्टॉक। कल के लिए हमारा सेकंड स्टॉक हो जाएगा टाटा केमिकल की तरफ से। इसको भी वन आवर के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी काफी अच्छा खासा एक रेजिस्टेंस फॉर्म हो रहा है, जो कि ये मल्टीपल टाइम यहाँ पे रेजिस्टेंस को रिटेस्ट किया है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं मल्टीपल टाइम ये रेजिस्टेंस को रिटेस्ट भी किया है। तो अगर चांस है कल ये रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करके यहाँ सस्टेन करके निकलता है तब आप यहाँ पे एक एंट्री बना सकते हैं, जो कि हमारा एंट्री पोजीशन होगा 1160 से ऊपर। फर्स्ट टारगेट 1164 का रखना है, सेकंड टारगेट 1168 का रखना है और इसमें स्टॉप लॉस 1156 का रखना है। तो अगर टाटा केमिकल यहाँ से ब्रेकआउट करके निकलेगा तब आपको एंट्री लेना है। तो कल के लिए ये जो है हमारा सेकेंड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर ट्रैक करें। तो ट्रेडर्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जान लेते हैं हमारा पेड इक्विटी ग्रुप के बारे में, जिसमें ट्रेडर्स पेड इक्विटी ग्रुप में आपको डेली वहां 3 से 4 इंटरडे स्टॉक देते हैं, जो कि यूट्यूब स्टॉक से अलग होता है और आपको यूट्यूब स्टॉक से ज्यादा कृषि देखने के लिए मिलेगा। जो कि आज देख सकते हैं, जो कि हम आज स्टॉक दिए थे, जो कि आपको फर्स्ट स्टॉक दिए थे डीएलएफ की तरफ से, गेल की तरफ से, हैवेल्स की तरफ से और एनएमडीसी स्विंग, स्विंग के लिए दिए थे पिछले कुछ ही हफ्तों में, जो कि इसमें आज हमें 3% का रिटर्न देखने के लिए मिल गया। एक स्टॉक हिंद पेट्रो दिए थे, वो भी काफी अच्छा खासा प्रॉफिट किया, जो कि 1% से ज्यादा का मूव दिखाया। यहाँ पे देख सकते हैं मेंबर ने डीएलएफ में 505 का प्रॉफिट किया, हिंद पेट्रो में 280 का प्रॉफिट किया। एक मेंबर यहाँ पे देख सकते हैं जो कि हिंदुस्तान में 155 का प्रॉफिट किया। यहाँ पे एक मेंबर ने लगभग 800 के पास प्रॉफिट किया है। और एक लास्ट स्टॉक जीएनएफसी दिए थे, उसमें भी काफी अच्छा खासा मोमेंटम था। हैवेल्स दिए थे, वो भी अच्छा खासा मोमेंटम किया। तो ट्रेडर्स अगर आप हमारा पेड इक्विटी ग्रुप से ज्वाइन होना चाहते हैं तो इसका फी ट्रेडर्स सिर्फ 1 मंथ के लिए 199 है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ व्हाट्सअप नंबर दिया गया है और डिस्क्रिप्शन में भी व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, तो आप अभी जाके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं पेड।
ट्रेडर्स, अब हम बात करेंगे कल के लिए हमारा थर्ड स्टॉक। कल के लिए हमारा थर्ड स्टॉक हो जाएगा सन फार्मा की तरफ से। इसमें भी ट्रेडर्स देखें तो काफी अच्छा खासा एक पैटर्न बनाते हुए देखने के लिए मिल रहा है। अगर आपको ये पैटर्न का नाम पता है तो वीडियो पॉज करके आप नीचे कमेंट करके बताएं पहले ये पैटर्न का नाम। अगर आपको पैटर्न का नाम पता है तो आपको लर्निंग में ज़्यादा इंप्रूव होगा, तो आप जरूर कॉमेंट करके बताएं ये पैटर्न का नाम। इसमें आपको एक रजिस्टेंस देखने के लिए मिल रहा है जो कि मल्टीपल टाइम रिटेस्ट किया है और नीचे आपको एक ट्रेंड लाइन जो कि सपोर्ट की तरह फॉलो करते हुए अप ट्रेंड का हाइयर हाई का फॉर्मेशन कर रहा है, जो कि एक ascending triangle kind of pattern का फॉर्मेशन हो रहा है। अगर ये रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करता है 1840 के ऊपर तब आपको एंट्री लेना है। फर्स्ट टारगेट 1844 का, सेकंड टारगेट 1848 का और इसमें स्टॉप लॉस 1836 का रखना है। तो ब्रेकआउट करना है तो आपको यहाँ पे बाइंग करना है ये लेवल के ऊपर। अगर यहाँ से मार्केट नेगेटिव जाएगा और ये स्विंग लो जो कि 1826 के पास है, 20 के पास है, अगर इसका लो ब्रेक करेगा तो यहाँ पे आप शॉर्ट सेल पोजीशन के लिए भी जा सकते हैं। वन इस टू टू का आर आर आपको चार रुपया का स्टॉप लॉस का वन इस टू का रेशियो यहाँ पे भी प्लान करना है शॉर्ट सेल में। तो कल के लिए हमारा ये जो है थर्ड स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर ट्रैक करें। कल के लिए हमारा फोर्थ और लास्ट स्टॉक जो कि जुबिलेंट फूडवर्क की तरफ से हो जाएगा। ये भी स्टॉक काफी इसमें फॉल हो रहा था। इसमें एक लेवल के बाद जो कि फिफ्थ सिक्सटी के बाद एक यहाँ से एग्रेसिव यहाँ पे बाइंग देखने के लिए मिला है और ये लेवल को आप देख सकते हैं जो कि प्रीवियस में रजिस्टेंस की तरफ यहाँ पे फेस किया, फॉल कर गया। फिर यहाँ से देख सकते हैं यहाँ अच्छा खासा बाइंग पोजीशन के बाद यही रेजिस्टेंस लेवल के पास ये रिटेस्ट कर रहा है। अगर ट्रेडर्स यहाँ से सस्टेन करके जो कि जुबिलेंट फूड अगर निकलता है तब जो है आप यहाँ पे जुबिलेंट फूड में एंट्री बना सकते हैं। 604 से ऊपर फर्स्ट टारगेट 606 का रखना है, सेकंड टारगेट 608 का रखना है और इसमें अगर अच्छा खासा यहाँ पे बाइंग मोमेंटम रहता है तो आप थर्ड टारगेट के लिए भी जा सकते हैं 610 के पास, जो कि हमारा थर्ड टारगेट होगा। और इसमें स्टॉप लॉस 601 का आप रख के ये तीनों टारगेट का आप कल प्लान कर सकते हैं। तो अगर कल के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक होगा तो कल आप इसे जरूर ट्रैक करें। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे, बेल आइकन जरूर दबा दे और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।